जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम बात करने वाले हैं समलैंगिकता के बारे में, यानी कि homosexuality के बारे में। आखिर आजकल ये ट्रेंडिंग में ट्रेंडिंग में कहने का मतलब कि चर्चा में है। चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को लेकर एक नया judgement दिया है। नया judgement क्या दिया है? मतलब नया judgement क्यों? नया इसलिए क्योंकि इसके पहले भी एक judgement आया था और इस judgement फिर एक नया judgement आया है, इसीलिए आकर जो ये मामला है थोड़ा चर्चा में है। तो चलिए इस पर हम कुछ समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर नए judgement में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है और पुराने judgement में क्या कहा था। बहरहाल इस इन सब चीज़ों को हम बाद में देखेंगे, पहले शुरुआत से हम समझते हैं। हो सकता है कुछ लोग ये भी ना समझते हो कि समलैंगिकता होता क्या है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत इसी करेंगे कि समलैंगिकता आखिर क्या होता है। जी देखिए, किसी भी समाज में जब कोई पुरुष के प्रति, कोई पुरुष जो होता है किसी पुरुष के प्रति अट्रैक्टिव हो जाए या फिर कोई स्त्री किसी स्त्री के प्रति अट्रैक्टिव हो जाए, तो उस तरह के व्यक्तियों को हम लोग कहते हैं समलैंगिक, यानी कि होमोसेक्सुअल। तो उसी मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने नया फैसला दिया है। ठीक, अब चलिए उस judgement को देखेंगे। ठीक, तो चलिए समझते हैं क्या है पूरा मामला। ठीक है, देखिए किसी भी समाज में, खास करके हमारे भारतीय समाज में, सामान्यतः ऐसा माना जाता है कि शादी विवाह जैसी जो बातें हैं दो अपोजिट सेक्स के बीच में होना चाहिए, यानी कि या तो मेल, मतलब कि एक तरफ मेल होना चाहिए और एक तरफ फीमेल होना चाहिए। लेकिन धीरे धीरे जाकर पश्चिमी देशों ने इस चीज़ को अपनाया और समझा कि नहीं, जब कोई व्यक्ति जो है, कोई मेल है, अगर उसके अंदर से किसी फीमेल के प्रति अट्रैक्शन नहीं होकर किसी मेल के प्रति अट्रैक्शन है, तो फिर इसमें उसकी क्या गलती है। ऐसे ही सेम बात है महिलाओं के लिए, अगर किसी फीमेल को किसी मेल के प्रति अट्रैक्शन ना होकर किसी फीमेल के प्रति ही अट्रैक्शन है, तो उसमें उसकी क्या गलती है। ये तो हो सकता है कोई हार्मोनल, मतलब हार्मोन से ये सब चीज़ संबंधित होती हैं। तो इस बात को लेकर पश्चिमी देशों ने इसको अपना लिया कि हाँ जी, जब कोई व्यक्ति, कोई स्त्री किसी स्त्री के साथ ही रहना पसंद करती है तो हमें क्या दिक्कत होनी चाहिए, रहे, कोई दिक्कत नहीं है। कोई पुरुष किसी पुरुष के साथ खुश है तो रहे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब बात आती है हमारे भारत में, तो यहाँ पे आके बात गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे हमारा समाज जो है इस बात को कभी एक्सेप्ट करता ही नहीं है और ना ही शायद पता ना नहीं करेगा भी, क्योंकि हम लोग शुरू से ही ऐसा मानते हैं कि जब भी शादी विवाह जैसी जो बातें होती हैं ये एक अपोजिट सेक्स के बीच में होता है। तो हम लोग इस चीज़ को जल्दी से अपना नहीं सकते थे। लेकिन जो लोग इन सब चीज़ों से संबंधित हैं उन लोगों ने कहा है कि भाई इसमें हमारी क्या गलती है, जब हम किसी फीमेल के प्रति अट्रैक्शन, मेल फीमेल के प्रति फीमेल मेल के प्रति अट्रैक्शन नहीं हो रहा है उसका, तो उसमें उसकी क्या गलती है? तो इसको लेकर एक केस हुआ, उस केस का नाम है नवजोत सिंह जौहर वर्सेस भारत संघ। ये केस इसी को लेकर था कि homosexuality को जो था मान्यता प्रदान की जाए। मान्यता प्रदान क्यों की जाए? क्योंकि उससे पहले ये केस जो था, इससे पहले एक सेक्शन है जिसका नाम है आईपीसी का सेक्शन 377। यह सेक्शन कहता है कि homosexuality एक अपराध है। तो ठीक है, एक समाज, मान लीजिए कोई बात समाज ना अपना, ये तो समाज पर डिपेंड करता है। जैसे मान लीजिए हम ही किसी से ब्याह करते हैं, शादी करते हैं, समाज उसको नहीं अपनाता है तो समाज जाने भाई, लेकिन कानूनी तौर पे तो जो बात होना चाहिए वो साफ होना चाहिए। तो कानूनी तौर पे आईपीसी का सेक्शन 377 जो था homosexuality को अपराध बताता था। इसको लेकर, इसी बात को लेकर नवजोत सिंह जौहर वर्सेस भारत संघ का केस था। इस केस को लेकर 7 सितंबर 2018 को फैसला आया, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और कहा कि भाई आर्टिक-, आर्टिकल 21, आर्टिकल 21 कहता है कि किसी भी व्यक्ति को गरिमापूर्ण जीवन जीने की स्वतंत्रता है। तो इस आर्टिकल 21 का हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोई बात नहीं है, जब कोई पुरुष पुरुष के साथ खुश है, महिला महिला के साथ खुश है, तो लोगों के पेट में क्यों दर्द होना चाहिए। उसने कहा कि ठीक है, हम आर्टिकल 21 को मानते हुए इस आईपीसी का सेक्शन 377 को हटा देते हैं, खत्म कर देते हैं। यानी कि आज से, यानी कि इस तिथि से 7 सितंबर 2018 से सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि homosexuality अब अपराध नहीं है, यानी कि आईपीसी का सेक्शन 377 समाप्त हो गया। चलिए, इतनी बात तो हो गई। अब समाप्त हो गया तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था, ध्यान से समझिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि homosexuality अपराध नहीं है, यानी कि पुरुष और पुरुष और पुरुष, स्त्री और स्त्री, मतलब एक साथ रह सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? एक साथ रह सकते हैं। अब फिर दिक्कत क्या हुई भाई, जब एक साथ रहने की बात आ गई तो, तो एक साथ रह तो सकते हैं, लेकिन उसके आगे का भी तो कार्यक्रम होता है। यानी कहने का मतलब ब्याह भी तो करना है, शादी करना है, बच्चे तो पैदा कर नहीं सकते, तो उसके लिए दो ही ऑप्शन है, या तो सेरोगेसी, सेरोगेसी का अर्थ होता है कि किसी दूसरे के कोख से बच्चे को जन्म दे, या फिर एडॉप्शन यानी बच्चे को गोद ले। अब यहाँ पे आके बात फंस गई। यहाँ पे देखिए क्या हुआ, समस्या आखिर उसके देखिए बाद की समस्या, बाद की समस्या आखिर क्या हुई। judgement तो दे दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि ठीक है हम आर्टि-, सेक्शन आईपीसी का सेक्शन 377 हटा देते हैं, लेकिन फिर उसके बाद समस्या क्या है। समस्या नंबर एक है, विवाह को कानूनी अधिकार नहीं मिला।
कहा कि ठीक है, आप बियाह जैसे, हालांकि देखिए हमारे भारतीय समाज में हम लोग खास करके गांव देहात में जितना लोग शादी करता है कोई अपना शादी रजिस्टर नहीं कराता है, लेकिन हाँ संस्कार के थ्रू होता है, सब लोग ब्याह शादी कर लेता है। लेकिन हम लोग चाहें तो कानूनी अधिकार ले सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इन लोगों को, होमोसेक्सुअल जो लोग थे, इस तरह के लोगों को कानूनी अधिकार नहीं मिला विवाह करने का, यानी कि इनके लिए कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता था कि हाँ आपको हम मान्यता प्रदान करते हैं कि आप जो हैं शादीशुदा माने जाएंगे, ऐसे कोई व्यवस्था नहीं की गई। दूसरी बात, स्पेशल मैरिज एक्ट जो कि उन्नीस सौ चौवन का है, उसमें ये तो कहा गया है कि दो जोड़े, मतलब एक जोड़े जो आपस में शादी कर सकते हैं, अच्छी बात है, लेकिन उस जोड़ा में बताया गया है कि वो जोड़े क्या होंगे, मेल और फीमेल होंगे। जोड़ा उसमें कहा, उसमें लिखा गया है, जो ये स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन का ये एक्ट है, अधिनियम है, इसमें बताया गया है कि एक पुरुष और स्त्री जो है आपस में शादी करेंगे। अब चूंकि उसमें एक पुरुष और एक स्त्री की बात की गई है स्पेशल मैरिज एक्ट में, और यहाँ पे बात क्या हो रहा है, यहाँ पे या तो मेल प्लस मेल हो रहा है या फिर फीमेल प्लस फीमेल हो रहा है, यही ना होता है homosexuality. अब जाके बात यहाँ फंस रही थी, तो ये वाला बात तो वही कैंसिल हो गया कि आपकी शादी को मान्यता नहीं मिलेगी। तो ये समस्या थी, इसको लेकर मतलब फिर केस हुआ कि हमें इसमें भी अधिकार मिलना चाहिए, हमें रजिस्ट्रेशन कराने का अधिकार होना चाहिए। दूसरा बात है एडॉप्शन, गोद लेने को लेकर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि बच्चे तो पैदा नहीं कर सकते, तो या तो दूसरे के कोख से यानी कि सेरोगेसी से, या फिर गोद लेंगे। अब यहाँ पे देखिए समस्या क्या थी। अब समस्या का मतलब ये जो थी समस्या थी इन लोगों की, अब इसी बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में फैसला दिया। अब सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया वो तीन दो के आया, यानी कि पांच जजेस की बेंच थी और इन पांच जजेस की बेंच में तीन दो से फैसला आया और जजों ने कहा कि कानून बनाने का अधिकार कोर्ट को नहीं है। मतलब, मतलब ये हुआ कि देखिए, चूंकि स्पेशल मैरिज एक्ट कहता है कि शादी मेल और फीमेल के बीच होगी, तो इसको लीगल करने के लिए यहाँ पे मेल फीमेल को हटाकर ऐसा कह सकते हैं कि किसी एक जोड़े के बीच, यानी कि मेल फीमेल को हटाना था। अब मेल फीमेल को हटाने के लिए कोर्ट ने कहा कि चूंकि हमारे देश में संविधान में शक्तियों का पृथक्करण बंटवारा किया गया है, तो कानून बनाने का अधिकार तो संसद के पास है, वो तो कोर्ट नहीं कर सकता। तो कोर्ट ने कहा कि वो बाद में देखा जाएगा कि सही गलत हम नहीं जानते, हम बस इतना बता सकते हैं कि देखिए इसको हटाना नहीं हटाना ये संसद के हाथ में है, क्योंकि इसमें ये जब बात होगी तो यहाँ पे अधिनियम है, ये संशोधन की बात हो जाएगी, एक कानून की बात हो गई, और कानून बनाने का काम हम नहीं कर सकते। कानून बनाने का काम जब भी करेगा तो संसद ही करेगा, तो संसद इस पर विचार करे कि वो क्या करेगी।
संसद अगर चाहती है कि हाँ हम मेल मेल को फीमेल फीमेल को यानी कि homosexuality मैरिज को हम लीगल कर दे तो कोर्ट संसद कर दे, कोर्ट इसमें कुछ नहीं करेगा, कोर्ट को कोई दिक्कत नहीं होगा। दूसरी बात आई एडॉप्शन को लेकर। एडॉप्शन की बात जब हुई तो एडॉप्शन में तीन दो तीन दो की जो जज की बेंच थी, यानी पांच जज की बेंच थी, उसमें जो तीन जजों ने कहा कि एडॉप्शन, सॉरी गलत लिखा गया, तीन जजों ने कहा कि एडॉप्शन नहीं हो, नहीं करेंगे, यानी कि गोद नहीं ले सकते, और दो जजों ने कहा कि गोद ले सकते हैं। इन दो जजों में कौन कौन है, तो एक वाई बी चंद्रचूड़ साहब भी हैं, सॉरी वाई सॉरी माफी कीजिएगा, डी वाई चंद्रचूड़, भारत के भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, इन्होंने कहा ये इस, इस, इस बेंच में हैं। और ये तीन जजों की जो बेंच थी उन्होंने कहा कि एडॉप्शन नहीं कर सकते। अब इसमें समस्या क्या है समझिए, दोनों का तर्क भी तो समझना पड़ेगा। इनका क्या तर्क है, जो लोग बोल रहे थे, ये तीन जो दो जज बोल रहे हैं कि एडॉप्शन यानी कि गोद ले सकते हैं, गोद ले, गोद आखिर गोद इसलिए नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि लिंग के आधार पर, लिंग क्योंकि वो मतलब एक लिंग के हैं, तो आर्टिकल पंद्रह का हवाला देकर इन लोगों ने कहा, मतलब हवाला क्या मतलब ऐसा लोग कहे होंगे कि आर्टिकल पंद्रह के हिसाब से लिंग के आधार पर ही भेदभाव हो रहा है और हमारा संविधान कहता है कि लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए, तो इसलिए एडॉप्शन कर मतलब होना चाहिए नहीं कर रहे हैं, और इसके लिए कानून कानून तो संसद ही बनाएगा। इन्होंने अपना सुझाव तर्क दिया और इसके लिए कमेटी बनाने का भी सरकार को सलाह दिया है, निर्देश दिया है, सलाह नहीं निर्देश। और देखिए जो तीन लोग जो थे, ये तीन लोगों ने कहा कि नहीं एडॉप्शन नहीं होना चाहिए। आखिर क्या बात रही होगी कि इन तीनों ने कहा कि एडॉप्शन नहीं कर सकते? आप खुद सोचिए, दो जज कह रहे हैं कि एडॉप्शन गोद ले सकते हैं, तीन जज कह रहे हैं कि नहीं ले सकते हैं, दोनों अपने जगह सही हैं। हालांकि अगर मेरा अपना विचार पूछेगा, मैं पर्सनल विचार दूंगा इस वाले पर, नो वाले पर, जो तीन जजेस ने कहा है। क्यों भाई? देखिए, जिस प्रकार हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि गरिमापूर्ण जीवन जीने की स्वतंत्रता थी इनको, आपको गरिमापूर्ण जीवन जीने की स्वतंत्रता है तो आप मेल मेल शादी कीजिए, ब्याह कीजिए, रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, फीमेल फीमेल में रहिए, कोनो दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे अनुसार मैं जो समझ सकता हूँ, अगर आप किसी बच्चे को गोद लेते हैं, आप मेल हैं, आप भी मेल हैं, आप लोगों का अधिकार है, या इसके बदले में फीमेल या फीमेल भी कह, फीमेल प्लस फीमेल भी कह सकते हैं, आपका ये अधिकार है कि आप गरिमापूर्ण जीवन जी सकते हैं। और उस हिसाब पे आप कह रहे हैं कि हमको एक बच्चा को एडॉप्ट करना है, ठीक, एडॉप्ट करना है एक बच्चा को। ये बात बताइए, अभी तो बच्चा क्या है, छोटा है, मान लीजिए कितना साल का बच्चा को आदमी चार साल पाँच साल दो साल है ना लेगा गोद, मान लीजिए पाँच साल के बच्चा को आपने गोद लिया या फिर तीन साल के बच्चे का गोद लिया, अभी उससे कोई खास समझ नहीं है। यह बच्चा जब मान लीजिए पंद्रह या बीस साल का होगा, अब सोच के देखिए, इस जगह पे आप खुद को ही रख लीजिए, क्या वो इस चीज को एक्सेप्ट कर पाएगा?
कि वो एक ऐसे युगल का, ऐसे कपल का संतान है जो होमोसेक्सुअल है। तो जब वो इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा तो फिर उसकी गरिमा कहाँ गई? ये तो आपकी गरिमा थी, तो आप लोगों ने कहा कि ठीक हम ब्याह कर लेंगे, साथ रह लीजिए, अच्छी बात है। इस बच्चा का इसमें क्या दोष है? अब वो इस बात को वो पूछे कि भाई जिन महानुभावों ने हमको इनको सौंपा उसमें मेरी मर्जी कहाँ है? उसे हमसे भी तो कोई पूछता है कि हम इनके साथ हम रहना चाहते हैं कि नहीं, इनका मतलब कि संतान हम बनना चाहते हैं कि नहीं। तो वो तीन साल के तो बच्चे को नहीं बुझाएगा। लेकिन जब वही तीन साल का बच्चा पंद्रह साल बीस साल का होगा तो क्या वो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। अच्छा मान लीजिए ठीक है कर भी ले कुछ लोग, हालांकि सोच के देखिए एक बार, 99% लोग नहीं एक्सेप्ट करेंगे, 99.9% लोग नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो आपकी मर्जी थी, आप दोनों खुश थे तब ब्याह कर लिए, शादी कर लिए, लेकिन ये इसकी मर्जी कहाँ कहाँ का हुआ? इसलिए मैं मानता हूँ कि एडॉप्शन को नहीं ठीक करना चाहिए। ठीक, तो दोस्तों यही है समलैंगिकता के बारे में जो पुराना कानून था, पुराना कानून का एक जजमेंट था, जजमेंट में यही कहा गया था, ओवरऑल मतलब इसकी परिदृश्य की चर्चा करें तो पुराना जो जजमेंट आया था उसमें यह कहा गया था कि होमो, पहले तो homosexuality जो था अपराध था तीन सौ सत्तर, तीन सौ सतहत्तर की तरह आईपीसी के धारा। सात सितंबर दो हज़ार अठारह को सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं जी, हम भी आधुनिक हो रहे हैं। आर्टिकल इक्कीस का तर्क देते हुए उसने कहा कि ठीक है, हम इसको अपराध की श्रेणी से मुक्त करते हैं, आईपीसी का सेक्शन तीन सौ सतहत्तर हटा देते हैं, ठीक, साथ रह सकते हैं। समस्या जो थी वो शादी को लेकर थी और एडॉप्शन को लेकर थी। तीन दो से फैसला आया, उन्होंने कहा कि ठीक है आप अब भी साथ रहिए, हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शादी वाली जो बात है, ऐसा नहीं हम कहें कि आप शादी मत कीजिए, कीजिए, कानूनी अधिकार की जो बात होगी वो सरकार विचार करेगी इस पर। सरकार अपना फैसला, सरकार अपना कानून बनाए, हमको उससे कोई दिक्कत नहीं है, सरकार कानून बनाती है बनाए, हमको बिल्कुल मना नहीं करेंगे, ठीक। और एडॉप्शन का तो बात मैंने आपको समझा ही दिया कि तीन जजों का मानना था कि एडॉप्शन नहीं होना चाहिए और दो जजों का मानना था कि एडॉप्शन होना चाहिए। ये जो बात था, तर्क था, ये अपने अनुसार बोला, मुझे नहीं पता कि जज ने क्या, जजों ने क्या सोचा, ये मैं अपने अनुसार बताया, ठीक। तो दोस्तों यही रहा ओवरऑल। उम्मीद है कि आप इसको समझे होंगे, क्या समझे, कितना समझे, बताइए कमेंट में। चलिए जय हिंद, यहीं पे हम समाप्त करते हैं वीडियो को।